मैंने तुझे कितनी बार कहा है मेहंगे दाम में सबजी बेच कर आये कर लेकिन दीदी हम ग्राहकों को ठग नहीं सकते वो बिचारे बड़ी मेहनत से पैसे कमाते हैं और वैसे भी बाजार में जो भाव है उसी हिसाब से तो बेचूंगी न आई बड़ी इमानदार बने क्या फाइदा ऐसी इमानदारी का जिससे हमारा घरी न भर सके और जादा दाम में बेचेगी तब ही तो हम जादा पैसे कमा पाएंगे अब खड़ी-खड़ी मेरी शकल क्या देख रही है जाब यहां से और घर के काम कर शीतल बिचारी घर के काम काज में लग गई शीतल कुछ साल पहले ब्या कर उस घर में आई थी लेकिन एक रोज अचानक उसके पती की मौत हो गई और वो विधवा हो गई लेकिन उसकी जिठानी अनीता बड़ी ही लालची थी वो शीतल से उसकी सारी कमाई ले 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 थी शीतल सारा दिन कड़ी धूट में जाकर सबजी बेच दी शीतल की एक चार साल की बेटी अनू थी एक रोज अनू को बहुत तेज बुखार हो गया और वो बुरी तरह कापने लगी शीतल उसे डॉक्टर के पास भी लेकर गई लेकिन उसकी दवाई से भी उसे आराम नहीं मिला ऐसे ही दो दिन बीद गए फिर तीसरे दिन हार कर शीतल दुर्गा मा के मंदिर गई हे मा आखिर मैंने ऐसे कौन से पाप किये हैं जिसकी सजा मुझे मिल रही है मैंने अपनी अनू को हर वैद और डॉक्टर को दिखाया लेकिन फिर भी उसका बुकार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ उसके ये बात पंडित सुन लेता है फिर वो शीतल को एक महात्मा के पास जाने को कहता है जो उस मंदिर के पीछे बैठता था शीतल बहां जाती है और उस महात्मा को सारी बात बताती है येले बेटी ये जादुई टमाटर के बीच हैं इससे उगने वाले टमाटर लाल जादुई टमाटर होंगे लेकिन हाँ याद रहे इस बीच से उगने वाले अमरूदों से तुम गरीब लोगों की मदद करना और अगर तुमने जरा भी लालच किया तो धीरे धीरे तुम्हारा सब को छिन जाएगा मैं समझ गई बाबा मैं कभी भी इसे अपने लालच के लिए इस्तेमाल नहीं करूँगी घर आकर शीतल उन बीजों को अपने आंगर में बोदेती है अगले दिन जब वो सुबह उठती है तो उस आंगर में बहुत सारे जादोई लाल टमाटर लगे हुए होते है उसे देख शीतल हैरान रह जाती है फिर वो उसमें से एक लाल टमाटर तोड कर लाती है और काट कर अपनी बेटी को खिलाती है उसे खाते ही अनुपूरी तरह ठीक हो जाती है भगवान का लाख लाख शुकर है जो तुम ठीक हो गई मैं आज ही उन महात्मा से मिलकर उनको धन्यवाद करके आऊंगी हैं? लेकिन ये तुम्हें कहां से मिला? फिर शीतल उन्हें सारी बात बताती है ये बात सुनकर उसके जेट-जेटानी के मन में लालच आ जाता है धीरे-धीरे ये बात सारे गाउं में फैल जाती है शीतल बेहन, मेरी मा के तब्याद बहुत खराब है डॉक्टरों ने तो जवाब तक दे दिया है हाँ हाँ राजु भाई क्यों नहीं? रुको मैं भी तोड़ कर देती हूँ राजु अपने मा को वो टमाटर खिलाता है उसकी मा पूरी तरह ठीक हो जाती है अब ये बात आस-पास के गाउं में भी फैल जाती है एक रोज जब शीतल सबजियां बेचने बाजार गई हो तो अनीता और उसका पती घर के अंदर आराम कर रहे होते है तब ही उन्हें बाहर लोगों के शोर की आवाज आती है जिसे सुनकर वो दोनों बाहर आते है तो बाहर लोगों की लगी भीड को देखकर वो हैरान रह जाती है सबको मिलेगा लेकिन पांच सो रुपे का एक पांच सो रुपे ये तो बहुत महंगे है कहां महंगा है भाई सहाब आप अगर डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको उन्हें दवाईयों के और फीज के हजार उपे देने होंगे लेकिन वहीं अगर सिर्फ पांच सो में आपका मरीज ठीक हो रहा है तो आपको और क्या चाहिए इस तरह उनके पास काफी कमाई हो जाती है तब ही शीतल वहां आ जाती है लेकिन आपने ऐसा क्यों किया दिदी उन महात्मा ने कहा था कि जब हम इसका इस्तिमाल अपने लालच के लिए करेंगे तो हमारा सब कुछ हम से छिन जाएगा ए तु चुपकर अगर तु जादा बोलेगी न तो तुझे और तेरी बेटी को इस घर से निकाल दूँगी समझी देरे देरे उनके पास खूब पैसा आ गया और उसने अपना एक बड़ा घर बना लिया लेकिन उसका ये लालच यही नहीं रुका उसने अब टमाटर के दाम बढ़ा कर हजार रुपए कर दिये एक रोज एक बुड़ी औरत वहाँ आई देखो मेरा बेटा बहुत बिमार है मुझे ये जादूई लाल टमाटर दे दो घबराओ मतमा मैं भी लाती हूँ ए रुक हमने क्या यहाँ धर्मशाला खोली हूई पहले हजार रुपए लेकर आओ लेकिन मेरे पास बिलकुल भी पैसे नहीं है देखो बेटी मेरा एक लौता बेटा है उसके अलावा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है मुझे इसकी बहुत जरूरत है कहा ना पहले पैसे लाग अनिता उसे धक्का दे देती है ये देख शीतल गुस्से में आ जाती है और फिर तु मेरा कहा नहीं माने की न चल निकल जा अपनी बेकी को लेकर अब यहां से तभी जादू लाल टमाटर से आवाज आती है तुम्हारे लालच का घड़ा अब भर चुका है नया घर बन जाता है जिसमें जरूरत की हर चीज होती है अब वो अपनी बेटी के साथ उसमें खुशी-खुशी रहने लगती है और लोगों की मदद करने लगती है दीदी ये वाला सवाल देखो ना समझ नहीं आ रहा कौन सा ये वाला अरे पगली ये तो बहुत आसान है देख पहले इसे जोड़ना है और फिर इसमें से घटा देना है सिंपल अरे हाँ दीदी तुमने तो कितनी आसानी से कर दिया और मैं कब से माता मार रही थी कई बार माता मारने की जरूरत नहीं होती बस नजरिया बदलने से बात बन जाती है सही कहती हो दीदी अच्छा ये बताओ वो कॉलेज का फॉर्म भर दिया तुमने नहीं मैं नहीं भरूंगे उसे मैंने तो कुछ और सोचा है हैं ऐसा क्या सोचा है मुझे भी बताओ मुझे यहां गाओं में रहकर नहीं पढ़ना अपने गाओं के कॉलेज में ना तो मेरा मनपसंद कोर्स है और ना अच्छे टीचर्स मुझे तो शेहर जाकर पढ़ना है हाई राम शेहर जाओगी और तुम्हारे साथ कौन रहेगा वहाँ कोई नहीं मैं अकेली रहकर पढ़ाई करूँगी वहाँ यहां अकेली रह लोगी दीदी हाँ उसमें कौन सी बड़ी बात है अरे बारवी में इतने अच्छे नंबर लाने का क्या फाइदा अगर सारी जिंदगी गाओं में ही बितानी है तो हम् लेकिन अपने गाओं का माहौल तो तुम्हें पता है न यहां लड़कियों कोई स्कूली बहुत कम लोग भीचते है और तुम शहर जाकर बस इसी सोचने तो बेड़ा गर करके रखा है यह बात तो सही है दीदी सच बताओं तो मुझे भी शहर जाकर पढ़ने में कोई बुराई नहीं लग बस वहां के टिम टाम से डर लगता है टिम टाम मतलब दीदी मेरी एक दोस्त बतारी थी उसके मामा की बेटी गाओं से शहर गई थी पढ़ने लेकिन वहां जाकर एक नंबर की खमंडी और पत्तमीज हो गई वो और तो और तुमें पता है वो तो सिगरेट भी पीने लगी है तो क्या हुआ शहर की जिंदगी अलग है लोग बदली जाते हैं वहां जाकर नहीं दीदी तुम अगर शहर जाओ तो कभी मत बदलना ऐसे कह रही है जैसे कली जा रही हूँ मैं अभी तो बाबा को मनाना है जो सबसे मुश्किल काम है तुम फिक्र मत करो दीदी हम दोनों मिलकर बाबा को मना ही लेंगे सीमा और माला सगी बहनी थी सीमा छूटी थी और माला बड़ी दोनों ही पढ़ने में बहुत होशियार थी माला ने हाली में बहुत अच्छे नंबरों से 12 में की परिक्षा पास की थी और अब वो शहर जाकर बीकॉम की पढ़ाई करना चाती थी उसके पिता लालचंद के गाउं में कई खेत थे वो माला को पढ़ने के लिए शहर भेज सकते थे लेकिन फिर भी उन्हें मनाना इतना आसान नहीं था क्या शहर ना बिटिया जो करना है यहीं रह कर कर लो वहां अकेली कैसे रहोगी रह लूँगी बाबा मैंने सब पता कर लिया है कॉलिज का अपना हॉस्टल है जहां स्टूडेंट्स आराम से रह सकते हैं सब कुछ बहुत अच्छा है वहां मेरा यकीन कीजिए वहां जाकर मेरी जिंदगी बदल जाएगी सच में बटिया तुम्हारी मा को तुम्हारी जरूरत है सारी जिंदगी घर संभालते-संभालते ठक गई है वो और वैसे भी तुम तो पढ़ने में इतनी उश्यार हो यहां गाउं से भी बहुत कुछ कर सकती हो फिर शेहर जाने की क्या जरूरत सीमा की बात सुनकर लाल चन माला को शहर भेचने के लिए तयार हो जाता है माला शहर के एक नामी कॉलेज में अड्मिशन ले लेती है और वहीं होस्टल में रहकर पढ़ने लगती है वो गाउं से शहर अपने बहतर भविश्य को सजाने के ले गई थी लेकिन धीरे धीरे उसके लिए बाकी चीजने ज़्यादा जरूरी हो गए सीमा का डर सही साबित हो रहा था माला शहर जाकर बदलती जा रही थी माला तयार रहना आज रात का प्लान है वोर्डन के सोने के बाद निकलेंगे सब अच्छा ठीक है यार बड़कल एक्जाम है अरे यार अब तु नाटक मत शुरू कर एक्जाम्स तो आते ही रहते हैं लेकिन डिसको पार्टी का ये मौका बार बार नहीं मिलता बात तो तेरी ठीक है चल फिर चलती हो मैं दोस्तों के साथ घुरना फिरना पार्टी करना अब यही सब माला को पसंद था इस वज़े से उसका पढ़ाई में उतना मन नहीं लगता था उसके मार्क्स लगातार गिरते जा रहे थे दीदी मैंने नेट पर देखी तुमारी मार्क शीट नंबर तो बहुत कम है दीदी हाथो तो क्या हुआ अगले सेमेस्टर में कवर कर लूगी मैं वैसे तुने ये बात बाबा को तो नहीं बताई ना दीदी अभी तो नहीं बताई लेकिन उन्हें बताना तो पढ़ेगा न वो पूछेंगे तो नहीं उन्हें कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है मैं घर आऊंगे छुट्टियों में तो संभाल लूँगे सब बस तू अपना मूँ बंदी रखना समझी चल अब फोन रखती हो मैं मेरे दोस्त बुला रहे मुझे दीदी ये सब सही नहीं है तुम शेहर पढ़ने गई हो या ये सब करने तु एक नंबर की गवार और बेवकूफ है सीमा ये सब शेहर में रहने के तौर तरीके हैं समझी दोस्तों के साथ थोड़ी सी ड्रिंक कर ली तो क्या हुआ कुछ गलत नहीं है इसमें ना दीदी जो गलत है सो गलत है तुम वापस आजो तुम्हारा कॉलिज तो खत्मी होने वाला है न तु पागल है क्या मुझे गाँ वापस कभी नहीं आना तो अब वहां रहकर करोगी क्या तुम्हारे माग्स भी ऐसे नहीं है कि कोई अच्छी नौकरी मिल जाये तुम्हें तो क्या हुआ अरे सीमा मुझे शेहर जाकर समझ में आया है कि असल में ये पढ़ाई-वढ़ाई से कुछ भी नहीं होने वाला मैंने तो अपनी लाइफ सेट कर ली है क्या मतला देख मेरे कॉलेज में एक लड़का है राजीव वो लट्टू है मुझ पर उसके पापा बहुत बड़े आत्मी है बस अब राजीव से शादी करनी है मुझे तो क्या दीदी ये ये सोचकर तो नहीं गई थी तुम शहर तुम्हे तो अपना करियर बनाना था ना और वैसे भी बाबा इस शादी के लिए नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे तो ना माने राजीव मुझसे हर हाल में शादी करने को तयार है समझी तू और रही बात करियर की तो एक अमीर खांदार में शादी हो जाए और क्या चाहिए मैं तो कहती हूँ कि तू भी समझदारी से काम ले गाउं में रहकर कुछ हासिल नहीं होगा तुझे चल मेरे साथ शहर लाइफ सेट हो जाएगी तेरी भी बिलकुल मेरी तरह नहीं दीदी तुम्हें ही मुबारक हो यह सब मैं यहीं गाउं में ही खुश हूँ माला अपने परिवार की मर्जी के खिलाब शहर में शादी कर ले थी उसका पती राजीव अपने पिता का बिजनेस संभालने लगा एक अमीर घर की बहु बनने के बाद माला ने कभी पलट कर नहीं देखा यहां तक कि उसने कभी किसी को अपने माता पिता और बेहन के बारे में भी नहीं बताया वो नहीं चाहती थी कि गाउं में रहने वाले उसके परिवार के बारे में कोई जाने और इस बात को लेकर उसकी reputation खराब हो दूसरी तरफ सीमा ने गाउं में ही रहकर ना सिर्फ अपनी पढ़ाई पूरी की बल्कि अब वो अपने साथ साथ अपने गाउं का भविश्य भी सवार रही थी आज उसने गाउं के गरीब बच्चों को पढ़ाया सीमा को आशरवात देते हुए उसके पिता लाल चंद की आँखों में नमी थी सीमा समझ गई कि उसके पिता के मन में क्या चल रहा है वो सीमा के लिए बहुत खुश थे लेकिन साथ ही माला के बारे में सोच कर दुखी भी थे सीमा को भी माला की बहुत याद आती थी लेकिन वो खुद नहीं जानती थी कि माला कहा है और कैसी है ऐसे ही वक्त गुजरता गया सीमा ने अपनी पढ़ाई जारी रखी और अब वो कॉम्पटीशन की तैयारी करने लगी दूसरी तरफ माला की जिंदगी में भूचा लाया हुआ था राजीव इतना परिशान होने की जरूरत नहीं है पैसो का इंतजाम हो ही जाएगा कहीं न कहीं से कहां से हो जाएगा कैसे हो जाएगा मेरी कमपनी डूबने की कगार पर है और तुम्हें अभी जूटी तसली दीनी है मेरा ही दिमाग खराब था जो तुमसे शादी करके अपनी जिंदगी बरबाद कर ली मैंने पापा की बात मान लेता तो आज ये दिन ना देखना पड़ कहां मुझे पता चला है कि अपने बैंक में नई मैनेजर ने जॉइन किया है लेडीज है तो तुम्हारे बात करने से ज़ादा फर्क पड़ेगा तुम कैसे भी उन्हें मना ले ना अब सब तुम्हारे हाथों में कुछ भी करके लोन माफ होना चाहिए समझी राजीव और माला बैंक समझते हैं बड़ी मुश्किल से उन्हें बैंक मैनेजर का अपोइंट्मेंट मिलता है राजीव बात करने के लिए माला को अकेले भेजता है माला जैसे ही बैंक मैनेजर को देखती है उसके आँखे खुली की खुली रह जाती है सीमा तू बैंक के नई मैनेजर कोई और नहीं बलकि माला की छोटी बहन सीमा थी दोनों बहने इतने सालों बाद एक दूसरे के सामने थी लेकिन अब सब कुछ पदल चुका था सीमा पढ़ लिखकर बैंक मैनेजर बन चुकी थी और माला उसी बैंक की कर्जदार सीमा ने फौरण अपनी कुर्सी से उठकर माला को गले से लगा लिया माला की आँखों से आंसु बहने लगे जिसके साथ उसका सारा घमन भी बह गया हालांकि वो चाह कर भी वो ना कर सकी जो राजीव ने उससे करने को कहा था